हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम टॉपिक जो डिस्कस करेंगे उसका नाम है hepatitis D virus. ऑलरेडी हमने कवर कर लिया hepatitis B and hepatitis C virus. अगर आपने नहीं देखा है वो वीडियो तो जाकर जरूर देखें, आपको तभी समझ में आएगा hepatitis D virus. क्योंकि hepatitis D virus जो होता है उसका रिलेशन होता है hepatitis B वायरस से। मतलब अगर hepatitis B वायरस का इन्फेक्शन होगा तभी hepatitis D virus का इन्फेक्शन होगा, मतलब को एग्जिस्टेंस करते हैं, बिना hepatitis B वायरस के hepatitis D virus का एग्जिस्टेंस नहीं होता। तो चलिए स्टार्ट करते हैं hepatitis D virus. Hepatitis D virus जो होता है वो भी एक सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए वायरस है, same as hepatitis C virus. Hepatitis B जो हम बोले थे वो बोले थे partially single stranded and partially double stranded, but hepatitis C and hepatitis D both जो होता है सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए वायरस होता है। ठीक है, ये आपको याद रखना है, सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए वायरस। अगर इसका बात करें डी, ये डी का मतलब क्या होता है? Hepatitis D virus में डी का मतलब होता है डेल्टा, इसको बोलते हैं डेल्टा वायरस, इसलिए इसको बोलते हैं डी वायरस, मतलब डेल्टा वायरस। अगर इंक्यूबेशन पीरियड पूछा जाए hepatitis D virus का इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है, तो इंक्यूबेशन पीरियड इसका होता है थ्री से सेवन वीक्स। ऑलरेडी मैंने बात किया था बी और सी के बारे में, बी का मैंने बताया था थर्टी से वन एट्टी डेज़ का, सी का भी मैंने बताया था कि सिक्स वीक्स से लेकर टेन वीक तक होता है। और उसी तरह hepatitis D का जो इन्फेक्शन होता है थ्री वीक्स टू लेके सेवन वीक्स तक। अब इसमें दो तरह का होता है, एक इसका होता है को इन्फेक्शन, आपको बताएंगे को इन्फेक्शन, इसमें टर्मिनोलॉजी आता है को इन्फेक्शन, और एक होता है सुपर इन्फेक्शन। ये आपको याद रखना है को इन्फेक्शन क्या होता है और सुपर इन्फेक्शन क्या होता है। बहुत जगह जो है मेडिकल टर्म में इसका यूज होता है को इन्फेक्शन और सुपर इन्फेक्शन। को इन्फेक्शन होता है जब hepatitis B वायरस का इन्फेक्शन हुआ हो पेशेंट को और उसके साथ साथ hepatitis D virus का इन्फेक्शन हो गया, तो उसको बोलते हैं को इन्फेक्शन। और अगर सुपर इन्फेक्शन मतलब किसी को पहले से hepatitis B वायरस का इन्फेक्शन हुआ था, उसके बाद वो रिकवर कर गया, उसके बाद उसको हो गया hepatitis D virus का इन्फेक्शन, तो उसको बोलते हैं सुपर इन्फेक्शन। तो ये दो टर्मिनोलॉजी आपको याद रखना है, co infections and super infection. Co infection और सुपर इन्फेक्शन में यही डिफरेंस है, क्या होता है को इन्फेक्शन और क्या होता है सुपर इन्फेक्शन। उसके बाद हम आते हैं कि hepatitis D virus में एक बहुत अच्छा एमसीक्यू आता है। अगर पूछा जाए कि most common cause of fulminant hepatitis, एक फ्लूमिनेंट हम आपको बताएंगे कि फ्लूमिनेंट hepatitis क्या होता है। अगर पूछा जाए कि most common cause of fulminant hepatitis, तो आपको आंसर देना है hepatitis D virus. ये बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है जो आते हैं। और अगर पूछा जाए क्या most common cause of fulminant hepatitis in pregnancy, अगर क्वेश्चन में लिख देगा इन प्रेगनेंसी, मतलब प्रेगनेंसी के टर्म में कौन सा hepatitis virus जो होता है मोस्ट फ्लुमिनेंट होता है, तो उस समय आपका आंसर हो जाएगा hepatitis E वायरस। तो ये दोनों भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फ्लुमिनेंट hepatitis सिर्फ पूछा तो डी वायरस, और प्रेगनेंसी में पूछेगा तो hepatitis E वायरस। जब hepatitis E वायरस हम डिस्कस करेंगे उस समय भी ये बात करेंगे। उसके बाद अब आते हैं कि ये किस तरह से हम hepatitis D वायरस को कम्प्लीटली जो है रिमूव कर सकते हैं, मतलब इरेडिकेशन कर सकते हैं। तो अगर पेशेंट को मतलब 100% अगर वैक्सीनेशन किया जाए, सब लोगों को वैक्सीनेशन कर दिया जाए hepatitis B वायरस का, तो हम लोग जो है पूरी तरह से hepatitis D वायरस को हटा सकते हैं। तो 100% रिमूवल किस कर, किस तरह से कर सकते हैं, remove, removal of hepatitis D virus, तो किस तरह से कर सकते हैं, vaccination, vaccination of hepatitis B virus. Mostly hepatitis B virus का अगर हम वैक्सीनेशन कर दे सब लोग को तो hepatitis D वायरस हट जाएगा, क्योंकि मैंने बताया था कि hepatitis D वायरस पहले बी वायरस होता है hepatitis का इन्फेक्शन, उसके बाद ही hepatitis D वायरस का इन्फेक्शन होता है। अब बात करते हैं Mode Of Transmission, किस तरह से ये ट्रांसमिट होता है पर्सन टू पर्सन। तो कि ट्रांसमिशन तो बहुत तरह से ये भी हो सकते हैं, लेकिन इसको मोस्टली जो रूट होता है उसको बोलते हैं पेरेंटरल रूट। पेरेंटरल रूट के ट्रांसमिशन इसका मोस्टली होता है। आप यहाँ पे ये भी देख सकते हैं, exposure through the puncturing the skin, skin में पंक्चर हो गया इसके कारण भी हो सकता है, या ब्लड के थ्रू, सीमेन के थ्रू, वेजिनल सिक्रीशन के थ्रू, तो ये सब के थ्रू भी सिक्रीशन से hepatitis D का इन्फेक्शन हो सकता है। अब हम बात करेंगे कि इसका क्या-क्या क्लिनिकल फीचर देखने को मिलता है। Clinical features, clinical features means क्या-क्या होता है, सिम्टम क्या अपीयरेंस होता है hepatitis D वायरस में। इसमें भी सिम्टम सेम ऐसा अपीयर होता है जिस तरह से hepatitis B वायरस में होता है, क्योंकि बी का, बी के बाद ही होता है hepatitis D वायरस। तो आप, अ, पेशेंट को जो है फैटिक फील होगा, उसके बाद नोजिया वोमिटिंग टाइप का फीलिंग होगा, नोजिया वोमिटिंग, उसके बाद जॉन्डिस हो जाएगा, इक्टरूस हो जाएगा, तो जॉन्डिस का भी फीलिंग होगा। और उसके बाद अगर देखा उसके बाद स्पाइडर वेन लाइक अपीयरेंस होता है, तो इस तरह का अपीयरेंस होता है clinical feature of hepatitis D virus. तो आप मान लीजिए कि same as a hepatitis B virus के तरह अपीयरेंस होता है। उसके बाद बात करेंगे डायग्नोसिस। डायग्नोसिस अगर करेंगे तो hepatitis D वायरस का डायग्नोसिस में क्या करते हैं, तो देखिए डायग्नोसिस में पहले एल एफ टी टेस्ट करते हैं। एल एफ टी टेस्ट में आपको पता है, मैंने बताया था कि कोई भी लीवर फंक्शन डिजीज होता है तो उसमें क्या होता है, ए एल टी का जो होता है वैल्यू बढ़ जाता है। ए एस टी तो नहीं उतना बढ़ता जितना ए एल टी बढ़ता है, ए एल टी एस टी दोनों बढ़ता है, लेकिन इसमें ए एल टी का वैल्यू ज़्यादा बढ़ते हुए दिखेगा। उसके बाद इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस, मैंने बताया था इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस हर में सेम होगा, पी सी आर करेंगे, पी सी आर करके इसका देखेंगे P C R of hepatitis virus, P C R करेंगे, H D V hepatitis D virus का आर एन ए देखेगा, तो अगर ये कंफर्मेटरी टेस्ट होता है, ये कंफर्मेटरी टेस्ट होता है कि ये hepatitis D virus है। तो इस तरह से डायग्नोसिस कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्लड टेस्ट भी करते हैं, लीवर फंक्शन टेस्ट करते हैं, उसके बाद मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग करते हैं। इस तरह से अल्ट्रासाउंड में भी देखते हैं लीवर का साइज बढ़ा हुआ दिखेगा, हेपेटोमेगली दिखेगा। इसमें आप देख सकते हैं क्लिनिकल फीचर, यहाँ पे आप देखेंगे तो इसमें दिखेगा कि हेपेटोमेगली हुआ हुआ है। हेपेटोमेगली देखिए लीवर का कोई भी मोस्ट ऑफ द डिजीज जो होगा उसमें हेपेटोलो, हेपेटोमेगली और स्प्लीनोमेगली देखने को मिल सकता है। तो इसमें भी हेपेटोमेगली और स्प्लीनोमेगली दोनों देखने को मिलता है। तो ये हो गया clinical feature and diagnosis of the hepatitis D. अब देखते हैं कि ट्रीटमेंट में क्या देते हैं hepatitis D virus के। तो hepatitis D virus का जो इन्फेक्शन होता है उसका जो ट्रीटमेंट होता है उसमें आपको लर्न करना है। ड्रग ऑफ चॉइस अगर पूछा जाए hepatitis D virus के लिए तो इसका होता है अल्फा इंटरफेरॉन। ये आपको लर्न करना है अल्फा इंटरफेरॉन। एक अल्फा इंटरफेरॉन होता है, एक बीटा इंटरफेरॉन होता है, एक गामा इंटरफेरॉन होता है। तो अगर आप चाहे तो ये भी लर्न कर सकते हैं। अगर बीटा इंटरफेरॉन और गामा इंटरफेरॉन, बीटा इंटरफेरॉन हम लोग यूज करते हैं मल्टीपल स्क्लेरोसिस में, मल्टीपल स्क्लेरोसिस में यूज किया जाता है बीटा इंटरफेरॉन। और अगर गामा इंटरफेरॉन की बात किया जाए तो ये सेप्सिस में यूज करते हैं। तो ये आप अगर चाहे तो आप ड्रग ऑफ चॉइस याद कर सकते हैं, गामा इंटरफेरॉन कब यूज होता है और जो है अल्फा इंटरफेरॉन यूज कब होता है और बीटा कब होता है। लेकिन अगर hepatitis D के बारे में पूछा जाए तो hepatitis D के बारे में ड्रग ऑफ चॉइस जो है अल्फा इंटरफेरॉन। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको जवाब जरूर दूंगा। Thank you so much.